तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में। कल दिल्ली कैपिटल्स और Rajasthan Royals के बीच मैच खेला गया दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में और इस मैच में दिल्ली ने एक बड़ा स्कोर खड़ा किया और 222 रन का टारगेट चेस कर रही थी Rajasthan Royals और लगभग लगभग अचीव कर जाती अगर SANJU SAMSON का वो विकेट जो है आउट नहीं होता। और इसी को लेकर ये वीडियो किया गया है और इस वीडियो में हम बात करेंगे SANJU SAMSON पर और किस तरह से वो विकेट जो है गिरी और किस तरह से बाकी रिएक्शंस आ रहे हैं। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि 222 का टारगेट चेस कर रही थी Rajasthan Royals और SANJU SAMSON जो एक शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, 45 बॉल्स पे 86 रन बना चुके थे और अपनी सेंचुरी के और Rajasthan Royals के जीत के बहुत करीब थे। उसके बाद एक शानदार शॉट खेलते हैं मुकेश कुमार की गेंद पर और शाई होप बाउंड्री पर उन्हें कैच कर लेते हैं और अपना संतुलन बनाते हुए वो कैच करते हैं। मामला थर्ड अंपायर पर जाता है और उसके बाद उन्हें आउट करार दिया जाता है। इस डिसीजन से SANJU SAMSON खुश नहीं होते हैं और ऑन फील्ड अंपायर से उनकी बहस होती है और बेमन उन्हें वापस पवेलियन लौटना पड़ता है। और इस डिसीजन के कारण जो है Rajasthan Royals के players और सपोर्ट स्टाफ भी नाखुश नजर आते हैं। इसके बाद अब एक और फैसला आता है आईपीएल के इस मैच के दौरान और SANJU SAMSON को 30% मैच फीस, जी हाँ, उन पर जुर्माना लग गया आईपीएल के कोड ऑफ कंडक्ट को ब्रीच करने के इस मामले को लेकर। अब इस पूरे मामले को लेकर लोग सवाल उठा रहे हैं, क्या SANJU SAMSON out थे या नॉट आउट थे? क्या उनके विकेट गिरने से Rajasthan Royals को हार मिली? यहाँ पर हम बात करेंगे कैसे सारे फैंस जो हैं इस डिसीजन को लेकर बात कर रहे हैं। Navjot Singh Sidhu को लगता है कि शायद SANJU SAMSON का विकेट गिरना जो है उसने मैच का पूरा रुख बदल दिया और उनको लगता है कि SANJU SAMSON clearly not out थे। इसके अलावा Rajasthan Royals के Kumar Sangakkara director of cricket हैं, उन्होंने इस पूरे मामले पे क्या कहा इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले फैंस क्या कह रहे हैं इस dismissal को लेकर, आइए जानते हैं। अलग-अलग रिएक्शंस आ रहे हैं एक्स पर, आ, कुछ फैंस जो हैं लिख रहे हैं, पूछ रहे हैं कि क्या वो आउट था या ये छक्का था। आ, कुछ ने पूछा है बीसीसीआई जो है, उन्होंने कहा है कि बीसीसीआई ऐसे अंपायर्स को उनको बैन कर देना चाहिए और कुछ किसी कुछ कुछ ने कहा है कि लेवल ऑफ अंपायरिंग जो है आईपीएल में बिल्कुल भी ख़राब है और उन्होंने यहाँ पर SANJU SAMSON को सपोर्ट दिया है और कहा है कि ये बिल्कुल बिल्कुल क्लियर सिक्स था। आ, कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पर आईपीएल जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं, आईपीएल का जो अंपायरिंग है वो अच्छा नहीं है। किसी ने कहा कि मैंने I saw the cushion move, it was not out and Sanju Samson misses out on a well deserved hundred. और किसी ने पार्थ जिंदल के उस रिएक्शन को लेकर यहाँ पर बात की है और किसी किसी ने कहा है कि बीसीसीआई को अंपायरिंग जो है यहाँ पर सुधारने की ज़रूरत है। पार्थ जिंदल की यहाँ पे कुछ फ़ैन ने बात की है। आपको बता दें जब ये शॉट खेला गया तो बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे ऑन फील्ड अंपायर के साथ SANJU SAMSON की, और पार्थ जिंदल जो को ओनर हैं दिल्ली कैपिटल्स के, वो जो हैं बैठे हुए थे और उन्होंने क्लियरली विजिबल थे कैमरे पे और वो कह रहे थे कि ये आउट है और आउट है। उनका वो वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। तो ये तो फैंस के रिएक्शंस थे। नवजोत सिंह सिद्धू जो कि कमेंट्री पैनल का हिस्सा हैं, उन्होंने साफ शब्दों में कह दिया है कि SANJU SAMSON का आउट होना आ, उससे गेम बदल गया और उन्होंने कहा ये बिल्कुल साफ साफ नॉट आउट थे। आइए जानते हैं नवजोत सिंह सिद्धू ने इस पूरे मामले में क्या कहा है। उन्होंने कहा है, आ, दूध में अगर मक्खी हो तो पीना मुमकिन नहीं, टेक्नोलॉजी अगर गलती करे तो हजम करना मुमकिन नहीं। SANJU SAMSON साफ साफ नॉट आउट थे। तो क्लियरली उन्होंने कह दिया कि भाई SANJU SAMSON नॉट आउट थे, फील्डर का पैर दो बार बाउंड्री लाइन से लगा। या तो आप टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल ना करें, लेकिन अगर इस्तेमाल करते हैं और टेक्नोलॉजी गलती करती है तो फिर ये ऐसे है जैसे दूध में मक्खी पड़ी हुई है और आपको कोई कहे इसे पी जाओ। तो यहाँ पर उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि दूध में मक्खी है और आपको पता है और सामने वाला आपको कह रहा है कि ये दूध जो है आप पी जाओ। अगर आप टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं और इस्तेमाल अगर टेक्नोलॉजी गलत हो रही है तो आप जो है उसको ठीक करके इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर नवजोत सिंह सिद्धू ने साफ साफ शब्दों में कहा कि भाई SANJU SAMSON नॉट आउट थे। इसके अलावा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुमार संगकारा आए, उनसे इस बात के बारे में पूछा गया, सवाल किया गया और संगकारा ने कहा कि हम अंपायर्स के साथ मिलकर इन चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। और उन्होंने कहा कि अंपायर का डिसीजन जो है फाइनल डिसीजन होता है, सीधी बात है। और, और क्या कुछ कहा है इस पूरे मामले में संगकारा ने, आइए देखते हैं। कुमार संगकारा जो डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट हैं Rajasthan Royals के, उन्होंने कहा ये रिप्ले और एंगल पर निर्भर करता है, कभी-कभी तुम्हें लगता है कि पैर छू गया, तीसरे अंपायर के लिए निर्णय करना कठिन था। उन्होंने यहाँ पे अब, अब चीज़ें कही कि बहुत मुश्किल था तीसरे थर्ड अंपायर के लिए निर्णय करना, कोई डिसीजन बनाना। आ, खेल निर्णायक मोड़ पर था, काफ़ी डिसिसिव था, लेकिन ऐसा हुआ। हमारे पास अलग अलग पर्सपेक्टिव्स हैं, लेकिन दिन के अंत में at the end of the day आपको तीसरे अंपायर द्वारा दिए गए निर्णय पर कायम रहना होगा। जो अंपायर कहते हैं आपको उसके हिसाब से चलना होगा, भले ही इस पर हमारी राय अलग हो। आ, बेशक हम इसे अंपायरों के साथ साझा करेंगे, हम उनसे बात करेंगे, लेकिन मुझे लगा इसके बावजूद हमें खेल ख़त्म करना चाहिए था। दिल्ली ने अच्छा खेला। आगे क्या कहा संगकारा ने, आइए जानते हैं। उन्होंने कहा आ, बस मैं पूछ बस पूछा पूछ रहा हूँ कि प्रक्रिया क्या थी, क्या प्रोसेस था, क्या कोई संदेह था, कोई डाउट था। मैदानी अंपायर को टीवी अंपायर के कहे अनुसार चलना होगा। उन्होंने कहा कि जो ऑन फील्ड अंपायर है, जो टीवी अंपायर कह रहे हैं, उसके हिसाब से उनको डिसीजन लेना होता है, उनके हिसाब से उनको चलना होगा, खिलाड़ियों को इसका पालन करना होगा। इन्होंने कहा भाई जो भी डिसीजन अंपायर्स लेते हैं खिलाड़ियों को इसका पालन करना होगा और सीधी बातचीत या अंपायर की रिपोर्ट के माध्यम से अपनी राय बताने के साधन मौजूद हैं। हम प्रोटोकॉल का पालन करते हैं, खिलाड़ियों और अंपायरों पर काफ़ी दबाव होता है। We try to sort it in the best we can. तो सीधे शब्दों में यहाँ पर कुमार संगकारा जो कि Rajasthan Royals का हिस्सा है, उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों को जो अंपायर डिसीजंस लेते हैं उसका पालन करना होगा। आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए आपको क्या लगता है कि क्या SANJU SAMSON OUT थे या नॉट आउट थे? क्या उनके आउट होने के बाद जो है Rajasthan Royals को धक्का लगा और उनके आउट जो उनका आउट होना, विकेट गिरना was the turning point of the match? Comment section में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसा करने से आप एक भी अपडेट मिस नहीं करेंगे। आईपीएल के दौरान पूरी कवरेज आपको मिल रही है ऑन फील्ड से भी और यहाँ स्टूडियो से भी। तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसी चीज़ें लगातार मिलते रहें तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, हमारे ऐप को ज़रूर Download कर लीजिए। इसके अलावा the sports Tak dot com पर जाके भी सारी खबरें पढ़ सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।